सभी छात्रों का एक बार फिर स्वागत है Ganit darpan चैनल पर। आज हम पढ़ेंगे संख्या पद्धति के बारे में, यानी सभी संख्याओं के बारे में अध्ययन करेंगे, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे प्राकृत संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्णांक, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, जितनी भी टाइप की संख्या है उन सभी संख्याओं के बारे में एक एक करके मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं प्राकृत संख्या, ठीक है। तो प्राकृत संख्या कहते हैं किसके हैं, यानी natural number जिसे इंग्लिश में कहेंगे। इसकी परिभाषा आपको याद रखना है कि एक से अनंत तक की संख्या को प्राकृत संख्या कहते हैं, यानी एक से लगाकर, एक से स्टार्ट कर दो, एक, फिर दो, तीन, चार, ऐसे करके अनंत तक जाएंगे आप, तो इन सभी संख्याओं के समूह को हम कहते हैं प्राकृत संख्या, ठीक है। यानी natural number आपको पूछा जाए कि क्या है, तो आपको बताना है कि एक से अनंत तक की संख्या को प्राकृत संख्या कहते हैं। ओके, उसके बाद में याद रखना है पूर्ण संख्या किसे कहते हैं, तो पूर्ण संख्या को आप जीरो से स्टार्ट करेंगे, परिभाषा हो जाएगी शून्य से अनंत तक की संख्या को पूर्ण संख्या कहते हैं। यहाँ पे अगर आप बात करें कि जीरो से स्टार्ट कर दो, फिर जीरो, एक, दो, तीन, ऐसे करके आप अनंत तक चलेंगे तो इन सभी संख्याओं के समूह को कहेंगे हम पूर्ण संख्या। ओके, उसके बाद में नेक्स्ट नंबर आता है पूर्णांक। इसके अंदर सभी संख्या आ जाती है, यानी सभी समस्त ऋणात्मक एवं पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या कहाँ से स्टार्ट होती है, जीरो से, और बाकी जो बची ऋणात्मक संख्या है, यानी माइनस वाली संख्या होती है, कुछ कुछ धनात्मक संख्या होती है, तो अगर माइनस वाली संख्या भी इसके अंदर शामिल कर दें तो उसका नाम हो जाएगा पूर्णांक। ओके, तो यहाँ पे मैं आपको कुछ संख्या रेखा बना के बताता हूँ जिससे आपको समझ में आएगा। देखिए यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करता हूँ, जैसे ये लाइन ड्रॉ की, इसका नाम दे देता हूँ मैं संख्या रेखा, ठीक है। इसे हम कहते हैं संख्या रेखा, संख्या रेखा। ओके, जिसे सेंटर में आप जीरो लगा सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे देखो वन, फिर टू, थ्री, ऐसे करके इधर आप चलेंगे तो ये सभी धनात्मक संख्या आती रहेगी ऐसे, और जीरो से अनंत तक लिखिए, यानी क्या हो गई ये पूर्ण संख्या। अब इसके अंदर मैं माइनस वाली सभी संख्या शामिल कर देता हूँ, माइनस एक, इधर आप चलेंगे तो सभी माइनस वाली संख्या आएगी, minus one, minus two, minus three, ऐसे चलते रहेंगे आप लेफ्ट हैंड साइड में और अनंत तक चलेंगे तो ये सभी ऋणात्मक संख्या जितनी भी हैं अगर इनको भी शामिल कर दे तो ये हो जाएगा पूर्णांक, राइट। तो यानी इसकी परिभाषा आपको याद रखना है कि समस्त ऋणात्मक एवं पूर्ण संख्याओं को कहते हैं पूर्णांक। ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट है परिमेय संख्या। परिमेय संख्या किसे कहेंगे? समस्त ऐसी संख्या जिनमें अंश तथा हर हो, राइट। ऐसी संख्या जिसमें अंश दिखे और हर दिखे, अर्थात ऐसी संख्या जिसे p बटा q के रूप में लिखा जा सकता है उसे परिमेय संख्या कहते हैं। बहुत ही सिंपल परिभाषा है, आप याद रख सकते हैं इजीली कि ऐसी समस्त संख्या जिसे p बटा q के रूप में हम लिख सकते हैं उसे कहेंगे परिमेय संख्या। ठीक है, तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि परिमेय संख्या आखिर क्या है। देखिए परिमेय संख्या जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे लेते हैं हम वन बाय टू और लेते हैं टू बाय थ्री। तो देखिए यहाँ पे आपको अंश दिख रहा है और नीचे हर दिख रहा है। ऊपर वाली संख्या को अंश बोला जाता है और नीचे वाली संख्या को क्या बोला जाता है? हर। ठीक है, तो ऐसी सभी संख्या जिसमें अंश भी दिखता है और हर भी दिखता है उसे क्या कहेंगे? परिमेय संख्या। ठीक है, ऐसे लाखों उदाहरण है। और माइनस वाली भी ले सकते हैं, माइनस तीन बटा चार, माइनस फाइव बाई सेवन, ऐसे बहुत सारे उदाहरण ले सकते हैं। और साथ ही एक आपको बता दूं कि जो पाई है वो एक क्या है? अपरिमेय संख्या है, परंतु इसका जो मान है, पाई का मान क्या होता है? बाईस बटा सात, इसे कहेंगे परिमेय संख्या। तो ये आपको याद रखना, परीक्षा के अंदर अक्सर पूछा जाता है कि पाई किसे कहते हैं, पाई है वो क्या है? तो पाई तो है अपरिमेय संख्या। पाई क्या है? अपरिमेय संख्या। और जो पाई का मान है ये बाईस बटा सात, ये है परिमेय संख्या। तो देखिए दोनों स्थिति अलग अलग हो गई। परीक्षा के अंदर अक्सर पूछा जाता है कि पाई क्या है, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट है अपरिमेय संख्या। अपरिमेय संख्या किसे कहते हैं? ऐसी संख्या जिसे p बटा q के रूप में नहीं लिखा जा सकता। देखिए आप सिंपल सी परिभाषा याद रख सकते हैं। परिमेय संख्या के लिए याद रखना है कि ऐसी संख्या जिसे p बटा q के रूप में लिखा जा सकता है उसे परिमेय संख्या कहते हैं। और अपरिमेय संख्या के लिए याद रखना है कि ऐसी संख्या जिसे p बटा q के रूप में नहीं लिखा जा सकता उसे अपरिमेय संख्या कहा जाता है। For example root two, root three, root five, यानी जितनी भी रूट वाली संख्या जिनका वर्गमूल नहीं निकलता है उन सभी संख्याओं को हम कहेंगे अपरिमेय संख्या। और एक पाई को भी याद रखना, पाई है वो क्या है? अपरिमेय संख्या है। जैसे देखो रूट टू है वो क्या है? एक अपरिमेय संख्या, क्योंकि रूट टू का वर्गमूल नहीं निकलता पूरा पूरा, यानी पूर्ण वर्ग नहीं है ये। इसी प्रकार रूट थ्री, फिर आता है जैसे फोर, देखो तो फोर का जो वर्गमूल है वो निकलता है, दो आ जाएगा, यानी चार है वो एक पूर्ण वर्ग संख्या है और चार का वर्गमूल निकल रहा है, इसलिए क्या हो जाएगी? परिमेय संख्या।
ठीक है, तो इसी प्रकार जैसे फाइव है, इसका वर्गमूल नहीं निकलता, तो इस टाइप की सभी संख्या है वो हो जाएगी अपरिमेय संख्या। नेक्स्ट है वास्तविक संख्या। तो वास्तविक संख्या परिमेय व अपरिमेय संख्या के समूह को वास्तविक संख्या कहते हैं, यानी कि वास्तविक संख्या के अंदर परिमेय व अपरिमेय संख्या सभी आ जाती है और इसे आर से प्रदर्शित करते हैं, यानी रियल नंबर। ठीक है, तो root two, root three, root five, देखिए परिमेय अपरिमेय सभी संख्या शामिल हो गई, तो ऐसी सभी संख्या को हम कहेंगे वास्तविक संख्या। तो ये था सभी संख्याओं के बारे में जानकारी वाला वीडियो। आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक ज़रूर करना और साथ ही इसको अधिक से अधिक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें नए हैं तो, क्योंकि इस चैनल पर आपको इसी तरह के वीडियो है वो कंटिन्यू मिलते रहेंगे। Thank you.